मनोज कुमार जी दिल्ली से।
राधा वल्लभ सी।
सदगुरुदेव भगवान आपके चरणों में दंडवत प्रणाम। गुरुदेव भगवान, कभी कभी ये देखा गया है कि कुछ भगवत प्राप्त महापुरुष सर्व सामर्थ होते हुए भी किसी असाध्य बीमारी के कष्ट को सहन करते हैं, जबकि वो महापुरुष संकल्प मात्र से किसी भी जीव का उद्धार कर सकते हैं। अपने गुरुदेव के शारीरिक कष्ट को देखकर उनके शिष्य व भक्त बहुत ही ज्यादा चिंतित व भयभीत रहते हैं। तो गुरुदेव भगवान, क्या ऐसा हो सकता है कि वो महापुरुष अपने लिए नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपने शिष्यों के खातिर एक संकल्प स्वयं के लिए करके पूर्ण रूप से?
क्योंकि अब उनमें अपनापन नहीं रह गया ना कहीं, इसलिए उनका संकल्प काम नहीं करेगा। उन्होंने अपने तन को, अपने मन को, अपने प्राणों को अपने आराध्य देव के चरणों में समर्पित कर दिया, तो आराध्य देव का संकल्प कार्य करेगा, उनका संकल्प तो उनके आराध्य देव हैं। अब वो जिस पे हमारा अधिकार नहीं उसके लिए अनाधिकार चेष्टा क्यों करें? अभी शरीर पे, मन पे, प्राणों पे और मेरे पे मेरे स्वामिनी का अधिकार है। अब जो ही जो प्यारो करे सोई मोहि भावे। अगर हमारा अधिकार हो तो हम संकल्प करें। संकल्प करने वाला मन मेरा नहीं रह गया, जिसके लिए संकल्प करें वो तन मेरा नहीं है, वो स्वामिनी जी का है। अब स्वामिनी जी जैसा विधान करें उसमें हम सबको राजी रहना चाहिए, ये हमारी भक्ति है। सामर्थ्य तो हमारी स्वामिनी जो है, हमारा सामर्थ्य संकल्प थोड़ी है। रोगों का निवारण कर देना, कामनाओं की पूर्ति कर देना, ये सब हमारा विषय नहीं है। चिंतामणि प्रणमताम ब्रज नागरीणाम, हमारी स्वामिनी जी के चरणारविंद सेवकों की चिंतामणि है, चिंतित पदार्थों को प्रदान करने वाली। पर सेवक कैसा, जो स्वामिनी की सुख वृत्ति का त्याग करके स्वामिनी से अपने लिए सुख चाहे। सेवक सुख चाह मान भिखारी, व्यसनी धन शुभगति व्यभिचारी, ये तो उपहास के पात्र हैं। वो सेवक कैसा जो स्वामिनी से अपने सुख की चाह करे। हाँ, स्वामिनी जो ऐसी कृपा करें कि मन की रुचि स्वामिनी जी की जानकर हम उनके अनुकूल चलें, ये हमारी भाववृत्ति है। अब ये कि इस जगत में अपने लिए नहीं तो दूसरों के लिए, तो ना कोई अपना रह गया ना कोई दूसरा रह गया है। दूसरा तो तब था जब मैं था, जब मैं ही नहीं रहा तो दूसरा कैसे रह गया। तो अगर जहाँ से आप प्रश्न कर रहे हो उस धरा से तो ठीक हो सकता है, लेकिन जहाँ से उत्तर मिले वहां से इसका कोई महत्व ही नहीं रह गया है। तो ये बात है।